सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल लिसानी डीजिटल को और साथ इसाथ बेल एकन को भी फ्रेस कर दे ताकि हमारा जोभी LATEST वीडियो आपको असानी से मिल सकते हरा विद्वान स्वाइब करता हूँ आपको हमारे यूटूब चैनल त्वानी टिश्टल में जैसे कि प्रिवयाद वीडियो मैंने आप लोग को बताया था कि विन वर्ड में इंसर्ट मेनु के अंदर टेस्ट बॉक्स को कैसे क्रियेट किया जाता है और क्विक पार्ट को कैसे एड़ करते हैं उसी MS वर्ड में इंसर्ट मेनु को अगे प्रोसेस करते होए आज मैं आप लोग को बता हमा कि यसी इन्सेम फैनी होता है उस में वासा आपको सब्सक्रैब वेटर मिलें टो आज तो आज जो मैं मतां कि वींड़ों टेंट dec. k redu, वाघ के बारे बताऊगा कि कैसे अड़ किया जाता है तो अगर आधे चेकाब हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें विडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर करें साथ नीचे कॉमेंट बॉक्स में अपना कॉमेंट भी दें त अपने कंप्यूटर स्क्रीन के पास और आज सिखेंगे यहाँ पर कि एमेस वीनवाट में जो इंसर्ट मेनू होता है उसमें वड़ाट को कैसे यूज किया जाता है ड्रोप कैप को कैसे यूज करते हैं तो गैस आपको बोलना चाहूंगा कि अगर अभी तेकाब हमारे चैन नो आप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं सका लिंक नीचे डिस्किप्षिन भौ्क्स में आपको मिल जाएगा और जो ब्लॉग है कंप्यूटर कोईस्टन एंसर का वह इसका भी मैं नीचे डिस्किप्षिन बौक्स में दे दूंगा तो डिस्किप्रीप्स चुरूर से चेक करें चली चलते हैं computer की तरह बाद देखते हैं कि MSB Invert में insert menu में वाड़ाट को कैसी use करें तो सबसे पहले MSB Invert को open करेंगे जैसे कि देखें मैं इस चीज को यहाँ पर note out कर रहा हूं तो मैं इसको उपर कर देता हूं ठीक है अब मैं आपको बताँगा किört वाड़ाट का use कैसी क्या जाता है गाई तो सबसे पहले उसके लिए आपको जाना होगा insert menu में जैसे कि मैं आप लोग को बता रहूं दिखिए insert menu में इस में जाने के बाद आपको करना जाना कहां पर insert menu पर क्लिक کرना है जिसे आप insert menu पे click करेंगे आपके सामने इस परकार से interface आजाएगा इस परकार से interface आजाएगा इसमें से आपको select करना जो आपको use करना आज मैं बताऊंगा वो है word art और drop cap ये दो चीज के बारे मैं आपको आज बताऊंगा तो चलिए सबसे पहले ये जानते हैं कि word art होता क्या है तो क्यास मैं आप लोग को बताना चाहूंगा word और art दो सब्दे मिलके बना हुआ word में आर्टिंग को देने के लिए word art का use किया जाता है यानि अगर आपका जो भी word है उसमें आप कुछ design देना चाहते हैं उसे style में लिखना चाहते हैं उसके colorful लिखना चाहते हैं कोई बी चीज़ का अपने नाम या कोई भी जो आप add करना चाहते है word में तो उसके लिए use किया जाता है सबसे पहले मैं उस पर क्लिक करूँगा तो इधा कि याप जैसे मैं क्लिक करूँगा यहाँ पर आपके अपसन बहुत सारे दे रहे हैं जैसे कि यह ब्लैक में दे रहा है इस प्रकार से यह मैं आपको एक चीज़ी और बताना चाहूंगा कि मेरे पास विंडो टेन है इस कारण से यह आपका इस प्रकार से सो कर रहा है गर आपके बस विंडो शेबन या विंडो थी रहेगा तो वहाँ पर आपके डिजइन सो करेगा लिखा हुआ यहाँ पर जैसे इसई चाहिए पर हो एक पर कलिक करना होंगा, जैसे कि मैं इस पे करता हूँ, इस पर जैसे jsma कलिक करनाँगा, आपके सामने इस परकार एक एक इंटरस क्फूल जाएगा, जैसे कि आप देख रहे होंगे यहाँ यहाँ पर लिक़ा रहा है इंटरियोर अटेक्स्ट, यहाँ पर आपको लिखना है जो भी लिखना है जैसे कि मैं लिखता हूँ जैसे यहाँ पर मैं इसानी डिजिटर लिखता हूँ इसानी डिजिटर जैसे कि मैंने यहाँ पर लिख दे है इसानी डिजिटर ठीक है अब मैं इसे चाहूँ तुर्णा नीचे भी ला सकता हूँ चाहते हैं या फिर आप इसमें थोड़ा चेंजिंग लाना चाहते हैं तो आप यहां से भी इस परकार से भी चेंजिंग ला सकते हैं तो आप इसको अगर साइच को बड़ा करना हो इस परकार से कर सकते हैं आप इसको जहां पर में करें आप ले जा सकते हैं अगर आप इसको और बड़ा लिखना चाहते हैं तो इसके लिए आपको होम पर जाना होगा और यहां से साइच को और इंक्रीज करना होगा कि इस परकार से कर सकते हैं अगर आप इसी चीज को वाड़ाट में फिर से चाहते हैं कि नहीं मुझे यह लेटर लिखना अच्छा नहीं लग रहा तो आप यहां से जाकर वोपस से यहां से देखी है आपक वही चीज़ लिखा हुआ आ रहा है तो आप इस प्रकार से नए-नए डिजाइन को क्रियेट कर सकें। हैं, जैसे कि मैं दोनुों को डिलीट करता हूँ, वोव慢慢 फिर से बताता हूँ झाहतud anthropique कि ए इस परकार से में डिलेट कर देता हो इसको इसके बद इंसेट पर जाओओंगा वाड़ाट पर क्लिक करूंगा ब dispel She Kids मुखे नीचे भी सो कर जीसे आप देख रहुए यहाँ देखे इसके नीचे साथ में भी कि आप देख रहोंगे यहां पर किसो कर रहा है मुझे भी इसी प्रकरस्था लीखना तो मैं लीखईए इशानी ऊ ev dr कि इस प्रकरस्था मैं लिखईए और इसमें साइच को बढ़ा कर दूंगा मैं यहांसे आप चाहें तो यहां से भी ले सकते हैं इसमें से भी design changing कर सकते हैं आप ठीए गैस मैं इसको फोड़ा और बड़ा कर देता हूं यह देखिए हो गया size में तोड़ा और increase कर देता हूं इसका अंग देखिए जैसे कि मैं इसका increase करके size बड़ा कर दिए अब इस परकार से आप देख सकते हैं इसको चाहेंगे तो बर्ड भी कर सकते हैं, बर्ड करने के लिए कंट्रोल बी का यूज़ करके कर सकते हैं, इस पर टास से इसमें डिजाइन आप दे सकते हैं, कोई भी चीज़ को लेक कर, तो ये तो था आपका वाड़ाट का यूज़ इसकी क्या होता है, आप अपने गर को लिखे हूँ जैसे मैं लिखता हूँ यहां पर शोनु किसी का नाम सोनु यहां पर लिख दिया अब उसके बारे में अगर मुझे डिटेल्स कुछ लिखना हो जैसे मैं इधर से लेता हूँ इसको और कॉपी पेस्ट कर देता हूँ मैंने लिख रखा यहां पर अब मैं option आपके पास दिया एक non जो कि बिलकुल पहले जैसे है उसी प्रकार से रहेगा दूसरा आपका drop it drop it का मतलब क्या होता है कि आपका जो लिखा हुआ first letter है वो capital हो जाएगा और बड़ा size में हो जाएगा और तिसरा जो आपका है वो है आपका in margin in margin का मतलब क्या होता है कि यह आपका जो लिखा हुआ है नाम उस चीज को first letter capital बड़ा से रहेगा और नीचे भी जो आप लिखे हैं उसके बार मुझे भी area को वो खबर कर लेगा तो इस परकार से आप कर सकते हैं यह तीन चीज आपका होता है drop का app में तो मैं आपको दिखाता हूँ करके जैसे कि मैं अगर करता हूँ drop it मैं करता हूँ देखी इस परकार से यह आ गया आप इसे चाहें तो यहाँ से थोड़ा बोड़ा भी कर सकते हैं जैसे कि आप देखिए यहां पर बड़ी अच्छा नहीं लाएगा क्योंकि इस विए फिर आपको सायज लेना पड़ेगा और थोड़ा चोटा करना ही इसका सही है यह क्या होता है कि जैसे कि आप देखेंगे कहीं पर भी कोई बाइनार बागेरा बनता है जिसके अगर इस नाम से गर दो तीन ऑप्सन दिया हुआ जैसे सर्वीस शेक्योर्टिय बागेरा इससी इस तरी कैसे लिखा रहा रहा था तो इस से कैपिटल रहता है वागे सब्सक धाँ वो एड आड़ करने के लिए कैप्स ड्रॉप का यूज करते हैं दुसरा जाफ का है मार्जिन का यूज करके भी आप कर सके लिए थे लिओंता है तो आपको यह अगया होगा है अगर तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में कुछ और भी प्रोसिस को लेकर इंसाट मेनू के लिए तब तक के लिए थैंक्यू सो मच धन्यवाद